सभपती महोदे मैं रक्षा मंतरा लिये की मांगों का समर्थन कन्ने के लिए खड़ा हुआ हूँ बर्तमान घटनाओ से पता चलता है कि संसार का हर देश अपनी सुरक्षा के बारे में चिंतित है और उसके लिए हर प्रियतन कर रहा है इस दिरश्टी से अन्य देशों की तरह हमारे देश में भी रक्षा मंतरा लिये का महत्व है मुझे इस बात की खुसी है कि जहां अन्य मंतरालियों की उनके पिछले साल के कामों के बारे में काफी आलोचना हुई है वहां इस मंतरालिय की कम आलोचना हुई है इस से पता चलता है कि इस मंतरालिय ने पिछले साल अच्छा काम किया है मोटे तोर पर किसी भी देश की सुरक्षा निती का लक्षिय यह होता है कि दूसरे देशों खास तोर से पड़ोसी देशों के साथ मित्रता के संबंध इस्थापिध हो और हम एक दूसरे के मामलों में हस्तशेप ने करें लेकिन उसके साथ यह भी जरूरी होता है कि हम अपने देश की सीमाओ और एकंडता की रक्षा करें इसलिए हमारे देश का यह करतब्य हो जाता है कि हम अपने पड़ोसियों के कारियों पर पूरी नजर रखें क्योंकि आज तक हमारे देश पर जो संकट आए वे हमारे पड़ोसियों से आए है 1965 में पाकिस्तान के साथ जो लड़ाई हुई और उसके बाद तासकंद में जो समझोता हुआ वह सिर्फ कागज पर ही रहा पाकिस्तान ने उस पर कोई अमल नहीं किया इस दिरश्टी से बहुत जरूरी है कि हम अपने देश की सुरक्षा की हर तरह से विवस्ता करें हमारा उदेशिये दूसरों पर आकमर करना नहीं है लेकिन यदि हम पर कोई आकमर करें तो हम में इतनी शक्ती अवस्य होनी चाहिए कि हम उसका डटकर सामना कर सकें आप जानते हैं कि पिछले दिनों पाकिस्तान को अमेरिका और चीन से काफी मदद मिली है रक्षा मंतरालिय की रिपोर्ट में भी कहा गया है कि पिछले साल अमेरिका ने पाकिस्तान को सो करोड रुपे की फोजी साहेता दी है आज जहां हम फोजी सामान के लिए अपने कारखानों की मदद से अपनी सकती बढ़ाने का प्रियतन कर रहे हैं वहां पाकिस्तान संसार के देशों से फोजी सामान खरीद रहा है अपनी नीती के कारण वह सब देशों से लाव उठा रहा है मेरा सुझाव है कि हम को भी अपनी सकती बढ़ाने के लिए संसार के अन्ये देशों से अधिक से अधिक फोजी सामान खरीदना चाहिए आज तिब्बती सीमा पर चीन की डेल लाग फोज खड़ी है दो खड़ी है